बंदूओ सब्सक्राइब पर क्लिक करके हमारा चैनल सब्सक्राइब करें साथ इसाथ घंटी पर भी क्लिक करें ताकि आप तक हमारा वीडियो सबसे पहले पहुं सकेए धन्यवाद आपका स्वागत है हमारे चैनल पर आज के वीडियो में हम बताएंगे कि कैसे आप अपने प्रेमी प्रेमी का या फिर पती या पतनी को वापस पा सकते हैं आज के बताए हुए टोटके वै उपाय के द्वारा आप उनको वापस पा सकते हैं उनके प्यार को आप वापस पा सकते हैं आपको क्या करना है सबसे पहले आपको क्या करना है आपको एक लोटे में छोटी से जो लोटा होता है उसमें आप पानी भर लीजिएगा अगर हो सके तो गंगा जल भरिएगा अगर गंगा जल नहीं है तो आप शुद पानी उसमें रख सकते हैं और उसमें इलाइची रखनी हैं दो दो और इसके अंदर आपको दो बदाम रखने हैं, जो आपके रिश्टे में गंबीरता ले कर आएंगे, तो इतने बदाम रखने हैंपको, दो बदाम और दो इलाईची उसके अंदर डालने हैं, तो जब आप ये दो बदाम डाल देंगे तो आपको क्या करना है चार सोम बार तक जी हाँ चार सोम बार तक आपको उसको या तो हम आपको तीन जगां बता रहे हैं या तो आप उसको शिव पहरवती के मंदिर में जाके महापर अरपित करें उनकी मुर्ती पर या फिर आप क्या करें अगर आप मंदिर नहीं जा पा रहे हैं तो आप तुलसी के पोधे पे इसको चड़ा दीजिएगा चार सौंबार तक अगर आप तुलसी के पोधे पे और भी नहीं चड़ा पा रहे हैं तो आप किसी ऐसे पोधे या पेड़ पर चड़ाईए जिसमें फूल उकते हों, खुश्बू वाले आप इन तीन जगाओं में से किसी बेवी इसको चड़ा सकते हैं यह जो हमने आपको बताया था, पानी के अंदर दो इलाइची और दो बदाम डालके और फिर आपको क्या करना है, आपको उसी दिन घर में कोई पकवान बनाना है, मीठा चाया आप लड़ू बना लीजिए, चाया आप पूहे बना लीजिए, या जो भी आप मीठा बना सकते हैं, हलुआ, कुछ भी बना लीजिए आपको अपने साथी को खिलाना है उसी दिन या फिर उसके अगले दिन दो दिनों के अंदर आपको उसको खिलाना वड़ेगा तो आपको यह विदी चार सौमवार तक करनी है चोत्य सौमवार से यह आपको लाप उसका वश्य मिलना शुरू हो जाएगा अब दूसरी बात हम यह बताना चाहते हैं जिनके साथी साथ में नहीं है जुदा हो चुके हैं तो वह तो मिठाई नहीं खिला पाएंगे तो वह का करें आपको लोटे वाली विदी तो करनी ही है आपको लोटे में पानी डालके दो इलाइची और दो बदाम डालने के बाद आपको मंदिर में या फिर तुलसी में या फिर पौधे पे वह चड़ाना है पानी वे तो करना ही करना है साथी साथ अगर आप आपको क्या करना है आपको साथ दाने चावल के लीजिए और उसमें एक चुटकी हल्दी डाल दीजिए और उसको किसी कागच की पोटलीम बना के हमेशा अपने पास रखिएगा अपने पर्स में या फिर अपने कॉपी किताब जहां भी भी आप रखना चाहते हैं उसको रखिएगा कुंडली के लिए चैनल जो बनाया था पवित्र टोटके वह शिरू हो चुका है आप उस पर जाके सब्सक्राइब करिए और उसका जो वीडियो है वह देखिए और समझिए कि कुंडली बनवाने के क्या तरीका है अगर आप चैनल पर पहली बार आया है हमारे कागज पर टोटके चैनल पर पहली बार आया है तो उसको अभी सब्सक्राइब करें और साथी साथ इस वीडियो को शेयर करें ताकि अधिक से अधिक लोग इसका लाप उठा सकें और अपने खोएवे प्यार को वापस पा सकें धन्यवाद